हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त ejaj shah. Friends, crypto currency market से कुछ न्यूज़ एंड अपडेट्स यहां पर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। Shiba Inu की स्पेशली कुछ न्यूज़ हैं और कुछ अपडेट्स हैं, ऑप्टिमिस्टिक है तो मैं समझता हूं कि आपके साथ शेयर करना बड़ा ज़रूरी है ताकि आप अवेयर रहें कि Shiba Inu के इकोसिस्टम के अंदर क्या कुछ चल रहा है और क्या चीज़ें हैं कि जो इसकी प्राइस को ड्राइव कर सकती हैं टुवर्ड्स फॉरवर्ड, ठीक है, आगे लेकर जा सकती हैं या फिर यह है कि इसको पीछे लेकर जा सकती हैं। कंपैरिजन करेंगे, मतलब कुछ लोग यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं between the Shiba Inu and Floki और या जो यहाँ पर पेपे है उनके दरमियान। तो यहाँ पर मैं भी थोड़ा कंपेयर करके आपको बताऊंगा कि what are the real differences between these coins, इनमें एक्चुअली डिफरेंस क्या है। मैं जो हूँ वो प्रेफर एक्चुअली ज़्यादा जो है वो Shiba Inu को क्यों करता हूँ। नो डाउट फ्लोकी इनू ने बड़ा यहाँ पर प्रॉफिट दिया है लोगों को और देना भी चाहिए। एक अच्छा खासा वक्त उसको भी लॉन्चिंग हो चुका है और मतलब वो भी Shiba Inu के बाद ही और Shiba Inu की जो पॉपुलैरिटी थी उसको लेकर ही मार्केट में आया था। और यहाँ पर जैसे ही उसकी Binance पर लिस्टिंग हुई है तो उसके अंदर भी एक बहुत बड़ा सर्ज हमें देखने को मिला है। लेकिन अभी भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस और ह्यूज डिफरेंस जो है वो यहाँ पर मौजूद है, उस पर हम बात करेंगे, आपको चीज़ें समझ में आएंगी। फ्लोकी इनू हमारे पास भी है, आपके पास भी, हम यहाँ से प्रॉफिट बना रहे हैं, ट्रेडिंग भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। उसको आप इस तरह से मत देखिएगा कि भैया मैं कोई किसी भी एक स्पेसिफिक या पर्टिकुलर कॉइन का जो मुखालिफ हूँ। मैं किसी चीज़ का मुखालिफ नहीं हूँ, किसी भी कॉइन से हमारी कोई ना दोस्ती है ना कोई दुश्मनी है। हमारा जो काम है एक्चुअली वो है प्रॉफिट बनाना, वो कभी फ्लोकी से मिलता है कभी शिबा से मिलता है। लेकिन जब स्ट्रॉन्गर की बात करते हैं उनके फंडामेंटल्स को लेकर, तो वो रियलिस्टिक बुनियादों पर, बेसिस पर जो है वो हमें चीज़ें देखनी पड़ती हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको बड़ा पसंद आएगा और आप लाइक ज़रूर कर देंगे, कमेंट करना और बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करना आप नहीं भूलेंगे अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वो भी कर दें और कमेंट नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर दें। अपने टॉपिक पर चलते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त Shiba Inu का प्राइस देख रहे हैं zero point four time zero three three one three three बल्कि ट्रिपल थ्री वन पर यहाँ पर जो वो ट्रेड कर रहा है। अपनी कल की वीडियो के अंदर मैंने आपको दोस्तों बताया था कि इसका जो रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट लेवल जो बन रहा है वो zero point four time zero three zero पर बन रहा है। यहां पर देख लेते हैं कि उसका क्या हुआ। तो आप अपनी स्क्रीन पर दोस्तों जो है वो देख सकते हैं, यहां पर तकरीबन जो है वो कल मैंने आपको बताया था और इधर ही प्राइस आया है और रुका है, उसके बाद जो है वो प्राइस पंप कर गया और वापस जो है वो इसने जंप लिया।
बल्कि दो दिन की पहले की वीडियो शायद थी, मैंने उसमें मैंने आपको कहा था कि भैया आप जो है वो अपने ऑर्डर्स यहाँ पर बाय के प्लेस कर दें, ठीक है। अगर आपने zero point four time zero three zero पर ट्रेड ली होगी और यहाँ पर जो है वो डबल थ्री पर इस वक्त आप पहुंचे होगे तो मतलब Shiba Inu के जो ये नंबर्स है इनमें इतना डिफरेंस आना, उसमें जो है वो एक अच्छी खासी मार्केट कैप चाहिए होती है, ठीक है। उसके मतलब पैसे बहुत ज़्यादा लगते हैं, आपको प्रॉफिट्स भी अच्छे खासे यहाँ पर होते हैं, तभी प्राइस ऊपर जाता है। तो यहाँ पर I hope कि आपने ज़रूर मेरे जो मेरा जो सिग्नल है उसको लिया होगा और आपने प्रॉफिट बनाया होगा। वेल, इसी तरह से मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि इसका जो प्राइस है वो मतलब पॉसिबली यहाँ से ये जो मतलब आया है पंप, इसको और भी थोड़ा आगे जो है वो लेकर जाए। मैं ये नहीं कर रहा कि यहाँ से बिल्कुल ये जो है वो प्राइस बाकायदा तौर पर कोई ऊपर जाने वाला है, no I am not saying that. लेकिन यहाँ पर जो मैं सपोर्ट देख रहा हूँ उससे मुझे ऐसा लग रहा है कि प्राइस अभी यहाँ पर रुकने वाला है, because BTC ने दोस्तों यहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड डॉलर को क्रॉस कर दिया है, सेवेंटी टू थाउजेंड डॉलर को अभी मतलब कुछ देर पहले क्रॉस किया था। इसका मतलब ये कि मार्केट के अंदर बुलिश सेंटिमेंट बाकायदा तौर पर दोस्तों मौजूद है, मार्केट बुल हो चुका है और ये जो बुल मार्केट है इसका असर अगर आप लोग इनू पर, बिटकॉइन पर, इथेरियम, बीएनबी वगैरह पर देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है दोस्तों यही चीज आपको Shiba Inu के अंदर भी देखने को मिलेगी। इस वक्त अगर आप दोस्तों बीटीसी और इथेरियम को जाकर कंपेयर करें तो आपको चीज समझ में आएगी कि इस वक्त इथेरियम जो है वो अपने ऑल टाइम हाई से अच्छा खासा अभी भी दूर है, मतलब 4800 एंड समथिंग पर उसने जो है वो हाई बनाया था 2021 के अंदर, जो कि अभी तक उसने नहीं तोड़ा। इस वक्त प्राइस जो है वो 4000 और 41,000 डॉलर के दरमियान चल रहा है जब मैं वीडियो बना रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर अभी भी 800 डॉलर का उसके अंदर डिफरेंस है, लेकिन बीटीसी अपना ऑल टाइम हाई तोड़ चुका है। तो यहां से आपको चीजें समझ में आएगी कि हर कॉइन जो है वो एट अ टाइम सही से या एक तरह से बिहेव नहीं करता। तो यहां पर Shiba Inu के अंदर एक थमती हुई रैली आपको नजर आ रही है, लेकिन ये वंस अगेन एक तूफान मेरा ख्याल है कि यहां से उठेगा। थोड़ी बहुत करेक्शन अगर होती भी है तो मतलब पॉसिबल है, लेकिन यहां से एक और तूफान उठने वाला जरूर है। और इसी का एग्जांपल यहां पर आपको मिलता है, आप देख सकते हैं कि Shiba Inu Shib whales disappear as large transaction plummet. यहां पर इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूं, यह है कि जो बड़ी बड़ी वेल्स हैं वो डिसअपियर हो रही हैं। अब डिसअपियर होने का मतलब एक तो ये निकलता है कि या तो उन्होंने ऑर्डर जो वो क्लोज कर दिए हैं, वो चुप करके बैठ गए, लेकिन वो ट्रेड नहीं कर रहे, या तो फिर ये है कि उन्होंने पैसे यहाँ से निकाले हैं और वो अब कि, मतलब किसी और कॉइन के अंदर चले गए, पेपे के अंदर चले गए या फ्लोकी के अंदर चले गए या और कोई भी कॉइन ले ले उनके अंदर चले चले गए और वहां से वो प्रॉफिट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बाद में वो फिर वापस Shiba Inu के अंदर भी पॉसिबली आ सकते हैं। तो ये एक एग्जाम्पल था, मैं मतलब यहाँ पर इनटू दी ब्लॉक डेटा जो है वो मतलब इस तरह की न्यूज़ शेयर करते रहते हैं, वहां से ली और मैंने आपको यहां पर बताया। इसके अलावा एक और न्यूज़ भी आपके साथ शेयर कर देता हूं कि Shiba Inu ETF proposal gets 5200 signature rally to follow soon.
ये मतलब कभी कभार तो इस पर हंसी भी आती है कि यार मतलब अभी बीटीसी का ईटीएफ ही अप्रूवल हुआ है और जस्ट 11 हुए हैं और यहाँ पर इथेरियम का अप्रैल के अंदर पॉसिबल ही हो सकता है, उसके बारे में हम कॉन्फिडेंट नहीं है हंड्रेड परसेंट के हो जाएगा। सोचते हैं कि यार अल्लाह करे हो जाए, मतलब नहीं होता तो इथेरियम की प्राइस है वो यहाँ से अच्छा खासा क्रैश मार सकती है पॉसिबली, ठीक है, मतलब एक थोड़े शॉर्ट टर्म के लिए क्रैश मारेगी। अच्छा, तो यहाँ पर Shiba Inu की जो कम्युनिटी है उन्होंने पटिशन डाल दी है कि ब्लैक रॉक या ग्रे स्केल वगैरह जो कंपनीज हैं उनको कहा गया है कि भैया आप जो है वो यहाँ पर Shiba Inu का ईटीएफ जो है वो उसके लिए एप्लीकेशन डाल दो और वो अप्रूव करवाओ। तो उसके लिए 5200 लोगों ने पटिशन डाल दी है। I don't know कि ये मतलब कब एक्सेप्ट होगी होगी या नहीं होगी। ये इतना आसान मेरा ख्याल है कि नहीं है, क्योंकि अभी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स यहाँ पर रहते हैं। मिसाल के तौर पे बीटीसी के बाद इथेरियम आ जाता है, उसके बाद सोलाना आ जाता है, एक्सआरपी आ जाता है और इस तरह के और भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो है वो अभी भी मार्केट के अंदर मौजूद है, जिनकी बड़ी रिकग्निशन जो है वो मार्केट के अंदर है। Shiba Inu के, के लिए एक प्रॉब्लम ज़रूर है दोस्तों कि इसका जो इंट्रोडक्शन है वो अभी तक मीम वाला मतलब कायम ज़रूर रहता है, हालांकि इसने अपने आप को बड़ा चेंज यहाँ पर किया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बीटीसी की, तो आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि साढ़े बहत्तर हज़ार डॉलर पर बीटीसी की ट्रेड इस वक्त एक्चुअली चल रही है। समझ में ही नहीं आता कि हंसें या रोएं, क्या करें। मतलब कौन मानेगा कि ये आज से एक डेढ़ साल पहले जो है वो पंद्रह चौदह हज़ार डॉलर पर यही कॉइन जो है वो एक्चुअली ट्रेड कर रहा था। एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे कि इतनी जल्दी ये सारा सीन हो जाएगा after the approval of ETFs, ठीक। लेकिन देर ही नहीं हुई। हम ये कह रहे थे कि ईटीएफ के बाद एक डंप आएगा, ठीक है, थोड़ी देर के लिए आया भी, लेकिन उसके बाद कवर अप हो गया और ये प्राइस जो है वो अच्छा खासा ऊपर चला गया। दोस्तों दो तीन महीनों के अंदर मेरा ख्याल है कि यहाँ से जो प्राइस है वो मोर देन 83,000 डॉलर कम से कम भी चला जाएगा। 83,000 जहन में रखिएगा। मेरा ख्याल है कि 95,000 डॉलर तक भी पॉसिबली जा सकता है, लेकिन 83 से ऊपर ही रहेगा प्राइस। और ये अगले एक दो मंथ्स के अंदर ही I think के मतलब एक मंथ के अंदर ही शायद जो है वो यहाँ पर हो जाए। क्रैश की अगर बात करें तो मतलब किसी भी वक्त आ सकता है अगर कोई बैड न्यूज़ आ जाती है, लेकिन यहाँ पर मतलब ट्रेड करके प्रॉफिट्स बनाए जा सकते हैं। ओवरऑल सेंटिमेंट जब बुलिश होते हैं तो क्रैशेस आते तो हैं, मतलब इस तरह की कोई नेगेटिव अगर न्यूज़ वगैरह आ भी जाती हैं तो उनका असर जो है वो बड़ा शॉर्ट टाइम के लिए होता है, कोई लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर मार्केट अपने साइकिल में आ चुकी है। अच्छा, यहाँ पर कुछ चीज़ें क्लियर करना बड़ा ज़रूरी है। बहुत सारे दोस्त, इवन मेरे अपने जो क्लोज फ्रेंड्स हैं, वो भी ये सोच रहे हैं कि शायद ये जो बुल मार्केट है वो ऐसे ही होता है कि इसने अपना ऑल टाइम हाई तोड़ दिया तो बस ये ख़त्म ही हो गया शायद, लेकिन ऐसा है नहीं दोस्तों। ये ऑल टाइम हाई को तोड़ना एक बुल रन की शुरुआत है, मतलब यहाँ से एक सिग्नल मिला है कि हम बुल रन के अंदर आ चुके हैं और ये बुल रन जो है वो एक से डेढ़ साल तक पॉसिबल ही रह सकता है। सही से बुल रन जो है वो होगा ही शुरू अप्रैल से, जब इसकी हाविंग जो है वो बीटीसी की हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि Shiba Inu बेबी डॉज हो या फिर पेपे कॉइन हो या फिर फ्लोकी इनू हो, इनमें और बाकी सारे एक तरफ और Shiba Inu एक तरफ, इनमें और Shiba Inu में फ़र्क क्या है? जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको कहा था, डिफरेंस दोस्तों एक्चुअली ये है कि Shiba Inu अपना इकोसिस्टम बना चुका है, नंबर वन। नंबर टू दोस्तों, Shiba Inu फुल्ली डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब पेपे को किसी तौर पर समझा जाता है कि उसके सारे जो टोकन है वो सर्कुलेशन में है और कोई भी टीम जो है वो ओन नहीं करती। लेकिन एट द सेम टाइम अगर हम बेबी डॉज कॉइन को देखें या फिर फ्लोकी इनू को देखें तो उनके पास टोकन जो है वो पड़े हुए हैं। यहाँ पर टीम के पास कोई भी टोकन नहीं है, जो मतलब बनाए गए थे मार्केट के अंदर जो है वो छोड़ दिए गए और फिर यहाँ पर उसकी ट्रेडिंग जो है वो शुरू हो गई। सबसे बड़ा मसला जो है वो ये होता है, ठीक है, कि अगर टीम के पास है तो वो दो काम यहाँ पर कर सकती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर रिसेंटली फ्लोकी ने जैसे बर्निंग की है तो बड़े बुलिश सेंटीमेंट हो गया और प्राइस जो वो ऊपर जाने लग गया। ये फर्स्ट बर्निंग तो है नहीं, बर्निंग तो 2022 एंड 3 के अंदर भी होती रही है, लेकिन जब सेंटीमेंट ऊपर या पॉजिटिव नहीं होते तो कितनी भी बर्निंग शर्निंग करते रहो कुछ भी नहीं होता। लेकिन जब पॉजिटिव सेंटिमेंट्स चल रहे होते हैं तो वो एक ऐसा टाइम होता है कि आपकी बर्निंग हो, कोई अनाउंसमेंट हो, कोई पार्टनरशिप हो, एक बहुत बड़ी रैली जो है वो यहाँ पर बना देती है, ठीक है। तो ये एक रोल प्ले ज़रूर करते हैं कि अगर मार्केट में सॉरी जो टीम है उसके पास टोकन है तो। दूसरा रोल ये प्ले करते हैं कि टीम के पास पड़े हुए तो वो डंप भी कर सकते हैं, मतलब एक बड़ी क्वांटिटी के मतलब के अंदर उनके पास अगर टोकन पड़े हुए हैं तो वो सेल कर सकते हैं मार्केट के अंदर, प्राइस जो है वो गिरा भी सकते हैं, ठीक है। लेकिन डिसेंट्रलाइज्ड उसको समझा जाता है सही तरीके से, जो कि मतलब टीम के पास टोकन वगैरह ना हो, टोकन की एक इन्फ्लेशन जो है वो मार्केट के अंदर होने की तवक्को किसी भी तौर पर ना हो। ये एज जो है वो यहाँ पर Shiba Inu के पास है। नंबर टू पर अगर आप दोस्तों देखें तो जितनी डेवलपमेंट पिछले दो तीन सालों के अंदर Shiba Inu की टीम ने की है, मेरा ख्याल है कि इतनी किसी भी और प्रोजेक्ट ने नहीं की। मैं मतलब चैलेंज के साथ कह रहा हूं, आप यहां पर सोलाना को भी ले आए, यहां पर आप कार्डानो को भी ले आए, एवैक्स को भी ले आए, सारे के सारे जितने डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर Shiba Inu इन दो तीन सालों के अंदर घुसा है, मेटावर्स को ले लें, गेमिंग को ले लें, ब्लॉकचेन को ले लें, ठीक है, शिबोशीज को ले लें, न्यू टोकन्स को बनाना, फिर स्वैप्स को बनाना, ये तीन चार पांच चीज़ें जो है वो इन्होंने यहाँ पर बनाई हैं, डेवलप की हैं पिछले दो तीन सालों के अंदर और लॉन्च भी की हैं, ठीक है। उनके मॉडल्स यहाँ पर काम भी कर रहे हैं। तवक्को ये है, उम्मीद ये है कि इनके मतलब डिफरेंट और मॉडल जो है वो आने वाले दिनों में हमारे साथ आएंगे और ये सीक करेंगे एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट को। तो यहाँ पर भी एज जो है वो Shiba Inu के पास आ जाती है। बेबी डॉज को देख लें तो Shiba Inu के कंपैरिजन में कोई भी इतनी बड़ी डेवलपमेंट नहीं हुई, फ्लोकी को देख लें तब भी नहीं है। हाँ, एडवर्टाइजमेंट पर मतलब जो है वो ज़्यादा जोर देते हैं, बाकी और इतना काम नहीं है, ठीक है। पेपे कॉइन की तो खुद वेबसाइट पर लिखा हुआ है कि भाई हमारा तो कोई काम ही नहीं है, हमने टोकन बनाया और मार्केट में छोड़ दिए, तो वो वहाँ पर इस तरह से चल रहा है। मार्केट ऊपर जा रहा है, सेंटिमेंट्स ऊपर हैं, एक और न्यू जो है वो मीम कॉइन चाहिए इन्वेस्टर्स को या फिर जो सट्टा खेलने वाले लोग हैं उनको, तो वो यहाँ पर ये सारा सीन कर रहे हैं। किसी भी वक्त एक बहुत बड़ा क्रैश इन दोनों तीनों कॉइन्स के अंदर आ सकता है, जैसे Shiba INU के अंदर पहले आया था, लेकिन अब Shiba INU ऐसा ऐसा अपनी उस सपोर्ट्स को रीटेस्ट करके वापस जो है वो बढ़ बढ़ने लग चुका है। तो ये जो है वो Shiba INU इस तरह से टॉप हो जाता है बाकी और कॉइन से। यहाँ पर बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया कि आपकी वजह से हमारे साथ ये हो गया वो हो गया, तो भैया हम सिर्फ आपको ये नहीं बताते कि मतलब अगर एम आई मीम कॉइन्स बताने हो तो बहुत सारे आ रहे होते हैं और बहुत सारे इस तरह से होते हैं कि उनके price hundreds of the percent जो है वो बढ़ भी जाते हैं एक दो दिनों में, लेकिन सिर्फ हम आपको ऐसे ही कॉइन बताते रहें तो आपके पैसों को सिक्योर कौन करेगा। Shiba Inu, B N B, Solana, AVAX वगैरह के अंदर आपके पैसे जो है वो सिक्योर ज़्यादा रहते हैं। ये है कि बुल रन आएगा तो आपके पैसे कम से कम वापस आ जाएंगे, भागेंगे नहीं, कोई सीन नहीं हो जाएगा। इसलिए हम ज़्यादा जोर जो वो इस तरह के प्रोजेक्ट्स पर देते हैं। आप भी जो है वो कुछ इस तरह से करें, सट्टे के लिए थोड़ा अमाउंट रखें, ज़्यादा जो है वो यहाँ पर पैसा मत लगाएं ऐसे सट्टे वाले कॉइन्स के अंदर। आई होप वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।